अज़ेंगे अज़ेंगे फटने लगेंगे और भक्ती द्रड़ हो जाएगे घर में आपके बहुत नकारात्म कूर्जा हो आपको लगता है तंत्र विद्या है आपको लगता है कि हमारे घर में कुछी ने कुछ करा दिया है आपको लगता है कि कोई negative energy यहां पर activate है आपको लगता है कि यह negative energy हमारे सरीर को हमारे परिवार को हमारे लोगों को हमारे घर में बहुत माहौल खराब कर रही है बिलुकुल मत गबडाएं आज एक उपाय सुन लाएं पंच मुखी हनमान जी जिनके पांच मुखों पंचमुकी अनमान जी किसी आचार, किसी ब्राम्मर, किसी साधक, सिद्धिके द्वारा उनका पूजन करवा करके मंगल बार के दिन चरणों में थोड़ा सा सिंदूर लगा करके और पान के पत्ते में सहद लगा कर उस पर पंचमुकी अनमान जी के छोटे से विग्रह को बैठा कर या चित्र को बैठा कर दरबाजे पर मुख दरबाजे पर टांग देना ये पंचमुकी अनमान जी की बात क्यों की जब राम जी का हरन करके अहिराबर ले गया पाताल लो तब वहाँ पर श्री हनमान जी ने राम जी की रक्षा के लिए पांच मुख धारन किये थे क्योंकि वहाँ जो कुल देवी थी अहिरावड की उस माता के मंदिर में देवी के मंदिर में अहिरावड ने पांच दीपक जला रखे थे और नियम था ये बात सिर्फ देवी को पता थी कि जो भी व्यक्ति एक बार में पांचों दीबक एक बार में फूक करके बुझाएगा उसी के हातों बद होगा अहिरामर का अहिरामर का बद करने के लिए स्री हनमान जी ने पांचों दीबक को बुझाने के लिए पंच मुख बना करके हनमान जी प्रकट हुए थे इसलिए अहिरामड यानि राक्षस घर में भी अगर राक्षस वरत्ती है कोई तंत्र है कोई नकरात्म कूर्जा है तो आप पंच मुखी स्री हनमान जी की पूजा प्रारंब करो अपने बच्चों को सयम महीने में एक बार सक्ताय में एक बार आप मंगलवार, सनीवार, रभीवार बहुत से लोग कहते हैं महराजी हमें कई लोग मिलते हैं महराजी और दिन तो हम लगाते हैं मंगलवार नहीं मंगल छोड़ देते हैं मंगल बार तो छूते भी नहीं महराजी बहुत सो लोग महराजी मंगल और सनिवार दौनों नहीं पीते बांकी तो पीते नककटा ठटरी के बरे इसका मतलब हनमान जी केबल मंगल बार भर को हैं बांकी दिन गायब मतरब हनमान जी बाकी दिन अपसेंट है सिर्फ मंगल और सनीवार को हनमान जी मिलते है ऐसा न? आप यही बोलना चाहे रहे न? अरे नहीं मंगल और सनीवार तो विसेश कृपा के लिए है मंगल सनीवार तो उन लोगों के लिए है जिने 7 दिन नहीं आना तो कम से कब मंगल के वहाने आओ कि आज बिसिष्ट दिन है आज बिसेश कृपा होती है बिसेश कृपा पाने के चक्कर में आओ मंगल और सनीबार तो इसलिए है हनमान जी का बाकि हनमान जी का तो चारों युग परिताप तुम्हारा हे परिशिथे जगत उजिए बहुत न वो तो चारों yugों में क्या मंगल अच्ञा चारों यीगों में ऐसा तो है नहीं कि केबल मंगल सनिवार भा बहुत से लोग हमें महाराजी सनिवार को तो हमारे गर पे कुछ बनते ही नहीं बहुत सी माता हैं मिलती हैं, महराजी, हनमान जी की तो हमारे स्वामी जी बड़े पुजारी है अच्छा मा, कैसे? महराजी, सनीवार को तो हम कुछ बनाते ही नहीं है कुछ मदरब समझ जाओ, हम क्या बोलना चाहे रहे हैं आप लोग बहुत समझदार हो ना उपर या तो इंद्र है नीचे नागपूर वाले बहुत से लोग ऐसा बोलते हैं हमें बड़ा अश्चले लगता, हमें बड़ी हसी आती है कि बताओ ये विचार क्या कर रहे हैं मतलब बागी दिन हनमान जी गायब शिर्प मंगल सनीवार हनमान जी लेंड करते हैं, फिर अब जो स्वास ले रहे हैं स्वास लेना हनमान जी है प्राण बाइयू जो है न हनमान जी प्राण है स्री हनमान जी के बिना प्राण असंभव है लेकिन आप लोग प्रवचन सुनने नहीं बैटे आप तो परचा के चक्कर में बैटे कुछ लोग तो यह सोच रहे हैं यह कब बंद होगा वो जादूगरी कब शुरू होगी जो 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 भुलाते हैं वो कब शुरू करेगा यह यह लगाए जा रहा है लगाए जा रहा है यह हनमान जी यह पंचमु की यह यह छोड़ मेरे बाप का नाम बता